मैं ए के शर्मा आप सभी का Gurgaon Samachar की इस सेवा में स्वागत करता हूँ। आज पूरे दिन एक चर्चा का विषय बना रहा कि हरियाणा में लोग अपने घरों में कंस्ट्रक्शन करा सकते हैं या नहीं करा सकते। इसके लिए सरकार ने आदेश तो जारी कर दिए हैं, लेकिन जनता में एक भय का माहौल है कि कंस्ट्रक्शन शुरू करें या ना करें। आज यही सारी चीज़ें मैं आपको बताने के लिए आया हूँ। हरियाणा में भवनों के कंस्ट्रक्शन के काम को सरकार ने हरी झंडी मिल गई है। रिहायशी इलाके के अलावा अब प्रदेश के लोग दुकान आदि का निर्माण करा सकेंगे। इसके लिए उन्हें किसी की मंजूरी लेने की ज़रूरत भी नहीं है। केवल बड़ी कंस्ट्रक्शन साइट के लिए सोशल डिस्टेंसिंग कमेटी से सर्टिफिकेट लेना अनिवार्य होगा। सोशल डिस्टेंसिंग कमेटी कभी भी उनके पास यह अधिकार सुनिश्चित किया गया है, वह कभी भी आकर आपके यहाँ पर औचक निरीक्षण कर सकती है। श्रम विभाग की ओर से इस बाबत सभी प्रशासनिक सचिव, मंडलायुक्त तथा सभी जिलों के डीसी को हिदायतें जारी की गई हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा भी राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को इस बारे में निर्देश दिए गए हैं कि सभी लोग अपना कंस्ट्रक्शन जारी कर सकते हैं, लेकिन इस कंस्ट्रक्शन के लिए कुछ मापदंड तय किए गए हैं। सबसे पहले तो 10 से ज़्यादा मजदूरों को नहीं लिया जा सकता, लेकिन उन 10 मजदूरों को भी पूरी तरह सैनिटाइज, पूरी तरह सोशल डिस्टेंसिंग आदि का ध्यान रखना होगा, तभी वह उस जगह कार्य कर सकते हैं, अन्यथा कभी भी प्रशासन उस कार्य को बंद कर सकता है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, किन एरियो में ये कार्य गतिविधि हो सकती है। यह कार्य गतिविधि केवल उन जगह हो सकती है जो जगह कंटेनमेंट जोन व बफर जोन सरकार द्वारा घोषित नहीं किए गए हैं। कंटेनमेंट व बफर जोन वो जोन है जहां पर कोविड नाइन्टीन के मरीज पाए गए हैं या मरीज पाए जाने की संभावना लग रही है कि ये एरिया सेफ नहीं है। इन सभी कंटेनमेंट व बफर जोन को घोषित किए गए सेक्टर, कॉलोनी, मोहल्ले व गांव में किसी भी तरह की इस तरह की गतिविधि नहीं होगी। इससे पहले यह फैसला लिया गया था कि कंस्ट्रक्शन के लिए जिला प्रशासन से मंजूरी लेनी होगी, लेकिन अब सरकार ने इस संशोधन करते हुए यह स्पष्ट कहा है कि मकान, दुकान या अन्य किसी भी बिल्डिंग में 10 से कम मजदूरों से काम चल सकता है, उसके लिए किसी भी तरह की किसी से भी मंजूरी लेने के लिए ज़रूरत नहीं है। ऐसे मामलों में आज सोमवार से ही निर्माण कार्य शुरू करने की अनुमति प्रदान कर दी गई है। बस ध्यान रखना ये है कि कंटेनमेंट जोन के लोग और बफर जोन के लोग अपने यहाँ पर गतिविधि प्रारंभ ना करें।